प्रविश ने बहुत बढ़ी यां गिनवाजी यहां पर देखने को मिल रही है अस्वी दुआरा पहली दीन गेने जहाँ पर कोई रनना ही खर्च किया है जो पहली दीन गेने खेली है रविश ने वो लिची बैक्लिप से खेलने की कोशिश किये उन्होंने ये गेन भी दकी किस तरह से अलके आतों से टैप करने की कोशिश की थी और शिटम से जरा से बाहर गेन दी रही थी जहाँ पर टॉट होती भी ये गेन बहुत बढ़ी में बहुत बढ़ी है गेन बाजी यहां देखने को मिल रही है ऐसी दोरा एक और अच्छी गेंदु ऐख रची दुट वहां पर क्रॉस दि खेलने की कोशिश की वहां पर इस वार बहले बाज ने लेकिन ये गेन भी डॉट्गी पोई रन नहीँ पहली चार की चार गेंदे जहां पर कोई रन नहीं बनाया है रविश ने इसकी एगेंद भी डॉट किस तरह सी हुई वहाँ पर क्रॉस दी लैंड, क्रॉस बैटेट इस ट्रूप जाते थी वहाँ पर बल्ले बाज रविश इसे भी अब हम रविश की बात करें तो एक अच्छे बल्ले बाज है वो पर देखना है ग्लांस किया है वहाँ पर रविश ने लिकिन अब एक रन आएगा इस गेंतियों पर मिछले सीजन कवाड में जो अमविटकर जशेक रहा था उसमें पहुत गजब की बल्ले बाज है की थी रविश पॉड ने और पंच्छतर अनों की बारी उनने खिली थी यारे सीजन रविश बॉर्ण पाज गेंदो में तक स्रीफ एक ही रन खर्च किया है वहाँ आसिफ ने वहाँ बढ़ेट की तरफ गये थे मिजान और बल्ले का पारी जिरा और मिजान की पारी यहां समाप पहला विकेट गिरता हुआ शेक वारियर्स का मिजान की रूप में अब बढ़िया के अदबाजी यहां तेखने को मिली है फहले और में आसिफ शेक दुआरा जहां सिर्फ एक ही रन खर्च किया और एक विकेट हासिल किया उन्होंने अब नहीं बल्ले बाद जाते हुए सगीर अब बाबू को बलाया गया है के इन बाजी के लिए पहले और में तो पूरे चैलेंजर्स के इन बाज ने बड़ी आया है के इन बाजी की अब देखने है बाबू का जो असली नेम है वो अजीज उल्ला है अजीज उल्ला ओर्फ बाबू बाबू खान इन बाजी की शुरुआत करते हैं सामना करेंगे वहां रविष बॉन बाबू की फ्लिक्स्टम को छोड़ती भी ये गिन रही थी जहां पर वाइट का इशारा इस वक्त आया है बाबू की वाइट के साथ अपने ओवर की इश्रुआत किये गिन बास में इसको और एकरम की मदद से अब दो फर्जा पहुंचाएं बाबू करने की कोशिश चेती रविष ने लेकिन एक पार फिट से डॉट गेंद ज़दो तर जो रविष डॉट गेंदे खेल रहे है उस तरह की लाइब में नजर नहीं आ रहे है इस सीजन रविष बॉंड पहली गेंद जहां बाबू की वाइड गेंद रहेती इस बार अच्छी वापसी देखने को मिली कोई रण नहीं इस गेंद के उपर इस स्कोर अभी भी हम देखें तो श्रीफ वे दो ही रण बने हुए है रट खोद कर निकाला है इस गेंद को और मिट विक्रिट इदिशा में ड़केती है एक रण पुरा जया दूसरे के लिए जाना चाहते थे वहाँ पर दोने ही बल्ले बाज नहीं की नहीं जैसे ही खतर अपने कदम को वापस किया है और अब जाके आगे किसकता हुआ पींग रण एक विक्ट कवाने के बाद अब श्रेक पर आते हुए सगीर जो यह एक अच्छे बल्ले बाज है कल हम ने देखा कि बहुत बढ़िया बल्ले बाजे की थी सगीर ने कि अच्छे बाज़ एक तालिस रनों की पारी खेली ती सकीर ने कल के दिन और उससे बीच वहां पर सीधे बल्ले से इस गेंद को खेला है लंगाफ की दिशा में वहां पर जिशान शेक माज़ूद है जब तक गेंद को फिल करते उसी बीच एक रन आएगा इस गेंद के उपर लेकिन दूसरा रन नहीं ने रहे वहां दोने बल्ले बाज एक से ही सहमत रहना पड़ेगा इस पोर एक रन की मदस से अब जा पहुचा है चार रन इंफिकेट गवाने के बाद इम शुरुआत जरू रही है यहां पर शेक वारियर से लिकिन अभी भी दो बैतरी बल्ले बाज हुहां मौजूद है रविश बांड और सगीर लेकिन अगर हम गेंदबाजी की बात करें तो अब तक जोने गेंदबाजों ने बहुत ही जबरस गेंदबाजी की है पहले आसिफ और अब बाबू विडाउन के दिशा में इस गेंद को खेंदिया देखना है काई सुआ मौजूद है जब तक गेंद को फिल करते उसी पीचे एक करन आएगा इस गेंदियों पर ज्यादा तर जो अब तक रन बने वो सिंगल और डबल में बने अलगी एक वाइट गेंद ज़रू रही थी पापू की पहली गेंद और उसके बाद ज्यादा तर सिंगल ही रन बने अब तक बड़ा हिट नहीं आया शेक वार अगर इसकी तरफ से अगर वार्फ स्टाथ गेंद वहां पर मिड़ विकिट की दिशा में केला है देखना है फैसल वहां मौझूद है एक खिरन एक बार फिर से ही आएगा अब तो लेकिन बाद में अफ्टा का अच्छी कित बास दिखिए है यह दो बने बाद ऐसे हैं कि इसे भी वक्त अपना चेहर इसे नहीं को अब कि अच्छी को अच्छी को और वाइट का इशारा इस वक्त आता है इस वर में जूच्छी वाइट गेंद की है बाबू ने स्कोर एक रफ की मदद से आप साफ पर जा पहुँचा है पहले गेंद भी वाइट की थी उन्होंने जब अपना शूरू किया था और ये गेंद भ इस वार लावान की दिशा में खेला है वहां पर रविश ने और आउट काफी श्ट्रकल कर रहे हैं ते रविश बोन इस बाहर आओ पाली पर लेकर खिलने की कोश्ट किती लेकिन उतनी लंबाई नहीं दे पायते गेंद को और बहुत बड़े हैं चुआ पर लंगान पे खड़े हुए खिलाडी आरी फार फारी वारा है तो दूसरा विकेट गिरा इस वक्त के शेक वारियर्स का इस मुकाबले में शेक वारियर्स ट्रॉस जित कर पहले बल्ले बास ही करने का उनका फैसला था लेकिन अब तक का इस तरह से खेल रहा है उनका ये पैसला सही सामीत नहीं हो रहा है इसके बाद जो मुकाबला है दूने के अप्रण के साथ 5T7300 वर्सेट राइजिंग स्टार की पीछ में रहेंगा सचीन नए बल्ले बास इस वक्त आया है नौन श्ट्रेक पर जबकी सामना करेंगे वहाँ पर सगीर तिसरे ओवर में गिन बाजी के लिए बुलाया गया है और एक बार फिर से आसिफ को पहला वर भी बहुत बढ़िया रहा था आसिफ का जहाँ पर सिर्फ एक रंग खर्च किया था और एक विकट आसिल किया था उन्होंने अब दुश्रे ओवर में भी उन्ही को बिलाया गया है दो और की समाक्ती पर रंग बने हैं साथ दो टेल वाने के बाद इसके वर की शुटर गेंद बाजी के लिए आसिफ चेक पहली गेंद वहाँ पर आसिफ की अच्छी गेंद रही थी थोड़ी सी नीची रह गई थी गेंद पीजब होने के बाद शुटर गेंद जिसे हम कहेंगे टॉट गेंद होती हुई यहाँ पर पहले वर में भी शांदर गेंद बाजी देखने के बिली और इस वर के भी जो शुरुआत की है आसिफ ने वह भी बहुत बढ़िया की है इस वर देखने हैं बल्ले के अंदर आकर गेंद लगी है शांद बुरे वाम हो जीद है जब तक गेंद तो फिल करते उसी बीच एक ही रनाएगा इस गेंद हालो हालो करते हैं फिस मोल करते शुरुब करते हैं तो पाश रन आजा है पिछली एदिके पर वाइड गेस दिंग जिस पे चार रन है और टोटल इसकोर इस पाश रन की मदद से पंद्रा रन है इस पाश रहा है है अची पुराइड पर दूसरे के लिए प्लड़ चुके वहां पर थोड़ा सा मिस्फुल्ड और उसका फाइदा उठाया है दुने बल्ले बाद दोने दो रन निस गेंद कुपर श्कोर दो रनों की मदसे अब 17 रनों पर जापाँ चाए बाद बाद बुनिया दरीकी से मिडल किया है उसके इनको वहाँ पर सचिन ले जब तक फैसल के इनको फिट करते है उसी भीज़ते है इस गेंद के उपर इसको रहे करन के बदर से अब आगे की सकता हुआ अठरा रन दो विक्ते कवाने के बाद शेक वारियर्स अब तक दोने गेंद बादों ने अच्छी गेंद बाद ही किये आसिप और अज़गा बना कर खेलने की कुशिश की थी वहाँ सागीर ने लेकि सही गेंद बल्ली पर नहीं आई और अच्छी फिटी महां पर काईस दोने अरवास दुआ रहा तो ओर की समाप्ती दो तीन ओर की समाप्ती पर स्कोर बनाए अब तक अठरा रन तो विक्ते गवाने के बाद अभी भी यहां से दो और और बच्ची हुई है पहले इनिक की समाप अच्छी के लिए लेकिन पहले तीन होर में उसने रहा नहीं जोर्पाई यहां पार शेक और यहां अठा रहा है उच्छे के आसकी कोरे लिए इस वक्ते आगी मड़ती हुई मैं यहां आङब कि अणलो से जच्छी कोर 노ट पी यहां आगिए अब आरिफ के लाए गया है सामना करेंगे हुहाँ पर थचिन को लिए पहले गेंगे हुहाँ पर आरिफ की फुटास गेंते हैं और इस गेंद को बेज दिया गॉंटरी के बार छेरनों के लिए बहुत बढ़ी अशाण हुहाँ पर सचिन के बल्ली से आता हुआ पर देखने को मिल रही इस वक्त सचिन दुआरा जब पिछली गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे इस बार से हम ना करेंगे इस सगीर आउन सेट में खिला इस गया तो हुआ पर संगीर ने देखने है टीप में हुआ खिलाड़ी मौजूद है लेकिन टीप में कदमों से एक ही रन पुरत गया हुआ दोने बल्यबादों ने स्कोरे कर दो मदद से आगे की सकता वा तो इतने को आने के बाद में शेक वर्येट्स जाते हुआ थे चांपिस रन यहां पर संचिन और संगीर यह तो बल्यबाद अब अपने टीम को आगे रख बैटर इस रख फेलने की कुछ उसकी हुआ बल्यबाद में अच्छी गेंग रही इस बाद आरे फुट गेंग इस बाद रही है कोई रन नही लेपाए हुआ बल्यबाद से लगन अच्छी इन देखिये हुआ उन्ने वोर्प पुट वहां पर देखना है फिलिकी है इ जिसको पूरी ताकत से नहीं खेला था हुआ बल्यबाद से स्रिफ फिलिक किया था उतनी पैते हैं टाइमिंग दी नहीं थी और बट बड़ी अक्याच महाँ पर समाम किया है तो सचिन की बारी यहां समाम दोती हुए बार रख बनाकर आउट हुए सचिन जिसरों की सथ पर यह तिसरों की घीरा है शेक वारियर्स का अपने बल्यबाद सचिन की जेगा लेने के लिए जाते हुए यहां सार नहीं बॉल वहां पहुचाना है तो सब्सक्षण साथ प्राइब कर दो सकता है तो एक बार फिर से खेल की शुरुआत होती हुई इसको अब तक 26 रन आरिफ सामना करेंगे वहाँ पर सगीर तो और की समाप्ती चार और की समाप्ती और रन बने है 26 रन इसके बाद जो होने वाला मकाबला है एफटी वारियर्स वर्सिस राइसिंग इस्टार की बीच में मकाबला रहेंगा पर की बाद जाता हुआ शेक वारियर्स और पूरे चैलेंजेस की बीच में शेक वारियर्स के जो हमनर वो IP ग्रूप के 28-28 दीकी ये टीम है शेक वारियर्स और बुरे चैलेंजेस जो है वो किशान बुरे के टीम है लाज़ वर में अपने आया गया गिन बाज है किशान शेक हूँ शेक वारियर्स के बल्ली बाज़ों के पास कुछ करने के लिए जब कि चार वर में अब तक जो रन बने सिर्फ 26 रन बने सभी गिन बाज़ों ने अच्छी गिन बाज़ी की पहले वर में जहां आसिपने एक रन देता और एक भुखित हासिल कि उसके बाद पापू ने भी अच्छी गिन बाज़ी की जहां पर एक विकित हासिल किया और आट रन खर्च की अब चिशान के देखना है यासान ने इस गेन को बहुत ज़्यादा उपर खेले दिया है उचाई ज़्यादा और तंबाई कम हा और वहां पर फैसल से चुको दियो उसका फैदा मिलता हुआ इस गेन के उपर दो रनों की मधीज से इस्कोर अब अटाविश रनों पर जा पूचाए हलाकि ज़ज बहुत बढ़िया किया था हुआ पर फैसल से लेकिन हातों में ले नहीं पाई दे उस गेन को दिवंदान मिला है वहां पर बल्ले बाज को ऑली गेंस के उपर बढ़े ह की तरफ गए थे बल्ले बाज या कर लेकिन बहुत उपर गिन को खिल बैडे थे इस बार स्वीचर खिलने की कोशिश की वहाँ पर सही तरी किसे गिन बल्ले पर नहीं आई और और जो होता हुआ लेकिन दूसरा रन नहीं ले रहे वहाँ पर सगीर अपने पास इस ट्रेक रख किस तरह से अब बल्ले बाज ही करते हैं सगीर ये भी देखना होगा जी शाद शाफल होकर खिला वहाँ पर और विक्ट्रो के उपर से गेन निकल गई डॉट गेन कोई रन है इस गेन के उपर बहुत जादा शाफल हो गएते हैं वहाँ पर बल्ले बाज सगीर वह कारण देखे हैं गेन बल्ले पर नहीं आपाई थी स्कूर अभी भी रुखा हुआ है उ का और विक्ट गिरता हुआ शेक वारियर्स का तो सगीर इस वक्त आउड होकर वापास लॉटते हुए नए बल्ले बाजा बजारे बल्ले बाजे के लिए फर्मान नोन श्ट्रैक पर जाएंगे फर्मान जबकि श्ट्रैक पर इस होता है या सर अभी भी दो गेंदे और बच्चीव भी है जब की स्कूर अब देखे तो उन तिसरा नब तक बनाय शेक वारियर्स ने अब तक जिशान द्वारा बल्ले का उपनी सिरा लगार बहुत बड़िया फिल्लिंग वहाँ पर शॉट्पाइल निक पर खड़े विथिलाडी काईस द्वारा एक ही रभ ने लिकिना है काईस के इंद के उपर इसको रभ तीस पर जा पहुचाए नहीं बल्ले बाज फर्म इसने फर्मान लास्ट के उपर क्या फर्मान साहिर करते हैं यह भी देखना होगा जबकि लास्ट ओमर में अच्छे इंद बाजी देखने को मिली अब तक है जिशान द्वारा आते साथ मुआ पर पड़े एट की तरफ गयते लेकिन बहुत ज्यादा एट को उपर खेल जाए यह जाए बथीस और तैटिस का तरफ इसका टार्गेट रहेगा इस वक्त पूरे चलिजेस के साथ है आए अगले टाउस तरह संबन दे जांपर राइजिंग इस्टार और एफ्टी वारियर्स के बीच में रहेंगा ये मुकाबला एफ्टी वारियर्स सेवान थिरी डबल जिरू आए अगले टाउस के लिए आना है दोने कप्टैन के लिए आपको फैदान पुरी हमारे के इसे महुचिदे है अगले मैच का टाउस होने जा रहे है एफ्टी वारियर्स के कैप्टैन और राइजिंग इश्टार के कैप्टैन टाउस के लिए आना है एफ्टी वारियर्स के कैप्टैन आचुके है राइजिंग इश्टार के कैप्टैन टाउस के लिए आपको भी आना है झाले कि अपटैन देलिए अप्टैन आपा शीड़ीर्स के का लिए से लिए्टैन अप्टैन आपटैन और राइजिंग प्टैन तर्सक्टैन पर राइजिंग स्टार का और आया भी है तॉस को जीता है इस वात राइजिंग स्टार के केप्टन पपाशिक ने पपाट जीता है क्या करना चाहोगे फिल्लिंग करने का फैसला आपने लिया सामने जो टीम है एफटी वारियर से एक अच्छी टीम है खास करके उनके पूभ जाने लोखने की कुछिश करोंगे इस वाइजिस रंग्या अंतर रूखने की कोशिश करोंगे इस फइडीस रंग्या आपके पास जो गिनवाजी है सभी गिंदा से इसे अंपेल में बहुत बड़ी आगी लिकिन इस मकाबले में वह कौन से गिनवाज रहेंगे जो आपकी मजद करेंगे आशी के सुरज ये सारे ही गुलर अमारे अच्छे पुड़ी लास की ओर में मतलब ने ओर पा रहा है अब यू चेंजेस करके अम लोग दूसरा गुलर चलाएगे वापी देखिए अगर हमें आपने अपने अपने तरफ से कितना परसिं देने जा रहे है इस बड़े मकाबले में आप टॉस ये तो आप क्या करते है लेकिन बल्बाज आए कितने रणों तक जाने कोश्च करोंगे जादा से जादा मारे गेरा है और वो कौन से बल्बाज रहेंगे जो आपकी मुदल करेंगे सब किलते हैं क्या कहेंगे मापुली प्रियमेर लिग के बारे में अप हमने ही माइनद किये और हम भी के लिए तो अभी अभी हम पर टॉस हुआ है एफटी वारियर्स और राइजिंग स्टार के बेच में जापर राइजिंग स्टार के कैप्टन ने टॉस जीता है और पहले फिल्लिक करने का फैसल लिया है रिएल्स और स्टार राइजिंग स्टार के का लिएल्स ने राइजिंग स्टार के लिएपशाई प्राइजद का लिए आल्टन घर अरुटन ने। आने के लिए यहां तो तो भी बनाटन ने एच इसका बहूत थेज बलह घुमा यह अपर आसे ने तो पहली दो गेंदे यहाँ पर बहुत बढ़िया किया है सचिन ने दोनई अपनर बल्लेबाद इसक आसिफ और फैसर कि इससाथ जब की एक पहली दो गेंद बहुत बढ़िया है जो टार्गेट इस वक्त है बुरे चैलेंजर्स के सामने वो है तैतिस रनों का टार्गेट है आगे निकल कर इस गेंड को वहाँ पर आउंसाइट में डखेंड दिया है वहाँ पर जब तक गेंड को मिजान पीचे दो रनाएंगे इस गेंड के उपर दो रनों की मदद से अपना अपनी टीम का खाता खुला है वहाँ पर बल्ले बास ने इस पार प्रीस में पिछे जाकर पूल किया इस गेंड को वहाँ पर दिखना है बहुत दूर से अब जाकर आए मिजान गेंड के उपर और इसी बीचे दूसरे रन के लिए पलट चुके है दो ने बल्ले बास बहुत टेज कदम के साथ ये दूसरा रन पूरा किया दामा आसिफा और फैसल ने पूरे चैलेंजर्स के इन बास ने बहुत टोड़िया इन बाजी की और 32 रन पर रोखा इस वक्त शेक वारियर्स को टैचिस रनों का टार्गेट जहांपर सचीन इस वक्त अच्छे इन बाजी करते हुए बहुत बढ़िया के दूहाप और विक्तो के पीच में इस गेंड को रखाता हुआ सचीन ने अपने आपको बचाते हुए वहाँ खेला है आसिफ ने एक रन एक बार फिर से आएगा अधी कमाल की गेंदबाजी यहां पर दिखने को मिल रही है सचीन द्वारा और इस डी ट्रोफी में तो बहुत ही कमाल की गेंदबाजी उनकी रहती स्लोग और में जब हो गेंदबाजी के लिए आरे थे उनकी सामने जो रन रहे थे तो 17-18 ऐसे रन रहे रहे थे 13 रन और सभी मकाबले उन्होंने जिताई भी थे इस बार सामना करेंगे फैसल इसका आज का यह दूसरा दिन है जह उसरे ईवricsे भे में इ Vousht होके घच से ऊचनींटने में ननकी कमाले से जनकी सुछंट देओैसने के देबदाजी के सहलोच दो इनकी झाल, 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 झाल पोप जाट, फटे कुछ जाग, डाट जाट, यह सट जले। जाट जा अग जा innovate, डाट, जाट जाट, जाट जाग जाट, जाट, जानओ, जाट, जा靡 वा एग हनोगे ईदीव, जा दॉत, जाट झाट को खम चिट समय द। पकाल पर देखना और थ्रो हुआ है बहुत दूर से खिलाड़ी आ रहे है लगातार हम देख रहे हैं कि अब भागम बाग किर्केट देखने को मिल रहे है पाच रन ही जगेंद के उपर आ गए है इसको और पाच रनों की मदद से अब दस पर जा पहुंच है लगातार मुझे देखा कि अर्शेक वारियर्स की जो है वो फिल्डिंग उस परकार की नजर नहीं है इस वार दूसरे वार में कितवाजी के लिए इजान को बुलाया गया पाईली कि इतकी पर पाच रव दोड़ के विरत पूरे के महाँ पर आसिफ और जीशान देख तैटीस रणों के लक्ष का पिछा करते भी इस वक्त भूरे चैलेंजर्स इस बार सीधे बले से इस गेन को खिलाए वहाँ पर देखना है बहुत दूर से सची ना आते हुए लेकिन कोई माउका नहीं वहाँ पर और गेन चली गई है बाउंडरी के बाहर चार अनों के लिए अच्छा श्ट्रोप वहाँ पर इस वक्त आया है जिशान के बले से इस तरह से यह बाउंडरी लगाई है वहाँ पर पिल्कुल कुछ वक्त के लिए तो ऐसे लगा है मानों सचिन टेंडिल कर रही है इस तरह से सचिन भी इसी तरह से इस ट्रेट ड्रॉइल लगाया करते द उनसे तुलना हम किसी भी बल्लबास की नहीं कर सकते इसी भी जुआ पाराउंसाइट के दिशा में खेल दिया इस गेंद को एक ही रन इस गेंद के उपर इसको रेक रन की मदद से अब आगे पाउस्ता हुआ पंद्रा पार अगला मुकाबला देखेंगे इसी बीच वहाँ पर मिजान की ये गेंद हुआ बढ़िया गेंद रही थी मेल विकिट की दिशा में खेलने की कोशिश की थी वहाँ पर बल्ले बाज आसिफ ने टॉट गेंद होती भी इस ओर में अब तक दस रंग खर्च की है मिजान ने अभी भी दो गेंदे बची हुई है इस ओर में इसको रम देके तब तक पंद्रा रंग इस बार फुट आस गेंद महाँ पर और इस गेंद को बेज दिया है या घद ब़ाइस घंच pessim होंपर इस वकर आता हूआ असिफ के बल्ले से अशिफ गन दिया और टीप स्परले कि उपर से इस गेंद को बेज दिया च्छे रंगे लिए सिक्सर की मदद से इसकोर अब तेज से आगे दोड़ता हुआ 21 रन ये देखी किस तरह से यहाँ पर फुटावस गेंद को पनिष्ट किया हुआ पहले बाद आसिफ ने अब यहाँ से जो रन चाहिए इस मकाबले को जितने के लिए 12 रन और चाहिए इस वार में काफी रन खर्च की है मिजान डॉन ने जब पहली केंद के उपर पाश रन आगे ते पंजा आ रही है तो उसके बाद चार रन बांडरी लगाई वहाँ पर इस शान देख बाद रही बड़ी बड़ी असी से लगाया इस बार असिफ ने असिफ जो अच्छी बल्ली बाद लिकरें सोना रन उपर ना बाद है अब यहां से बारा रन और चाहिए तकि इसके बाद इस वर के बाद और और का खेल बचा हुआ है इंप्रुआइज इस बार असिफ ने जब सीफ इंगली से काम हो रहा है तो फिर उगली को तेड़ा करने की कोई जब रख नी टॉट इसके साथ अपने ओवर की समापते की एगें बाद बिजाने दोवर की समापती ओर रन पर ने है 21 एक इस राई एक विकट गवाने के बाद अठा गेंदे और बारा रन अब यहां से चाहिए इस मताफ़े को इतने के लिए तेड़े कि इंद बाजी में अब एक बार फिर से सचीन को बिलाए गया है कि इंद बाजी में भी सचीन ने बहुत उलिया कि इंद बाजी कि माचरन खरच किये थे और एक प्रिकिट आसिन के थे इस भी था पर हॉफ अली पर लेकर इस गेन को खेलाया और एक असान सा क्या जो आपर ड्रॉप किया है रविशने इस जीवांतार मिला हूँ आपर बल्ले बाज जिशान शेक को सचीन जादो जिनने काफी सयोग किया है हमारे कॉमेंटरी बाक्स में आज उन्हेंने बहुत अच्छी कॉमेंटरी में किये मराणी में बार देखना है वहां सही कनेक्ट किया और गेज जाएंगी ठड़ मेरे के दिशा में चार रहनों के लिए इस चापी की मदर से इसको रहा है तो 26 पर जा पहुचाए तो बहुत बड़ी आश्ट्रुप वहां पर आया पिछली गेंटियों पर अस्रिफ के बले से पर फिर से उसी तरह का इस ट्रुप और ये गेंट भी जाएंगी बाँट्री के बाहर चार रणों के लिए बहुत बड़ी आ तरीके से इंप्रुवाइज ट्रुप खेल रहे वहां पर आसिर शेक लगातार दो गेंट पर दो बाट्री लगाई और इसको रहा हम देखे तो अब तीस रण अब यहां से तीन रण और चाहिए इस मकाबले को अपने नाम करने के लिए बुरे चैलेंज गेंट वाइट का इशारा इस वक्त आया है एक रन और आएगा इस स्कोर में इस स्कोर अब एक तीस रण आसिफ शेक इस मैच में पहले किन बाजी भी बहुत बड़िया उन्होंने की और बल्ले बास भी हम देख रहे हम तक 24 रन बना कर खेल रहे हैं तो और रॉन पर्फॉ कर रहे हैं वहाँ पर दोने ही पहले बास है एक रन और चाहिए यहां से इस मुकाबले को जीतने के लिए इस बार देखना है महाँ पर इशान ने इस गेन को खेल दिया और वर्म बास में गेत जाएगी बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए तो इसी के साथ इस मुकाबले को जीत लिया है उरे चैलेंजर्स ने आईये मैन आप दो मैच खिलाडी आसिफ बहुत बढ़िया बले के इन बाजी किये दोवर में उन्होंने इकुन मिला कर बारा रन खर्च किया और एक किड़ासी किया और जब बले बाजी में आये तो पच्छीस रम भी बनाए आईये आसिफ मैन आप दो मैच